नमस्कार। तो ऐसी जो रेगुलर होने वाली घटना है उसमें हम सिंपल प्रेजेंट यूज करते हैं। इसमें हम किसी की आदत बताते हैं, किसी का स्वभाव बताते हैं, किसी का व्यवसाय बताते हैं, कोई नित्य प्रति होने वाली घटना या रेगुलर इंटरवल पर होने वाली घटनाएँ बताते हैं, वैज्ञानिक तथ्य बताते हैं, सार्वजनिक सत्य भी बताते हैं। इसके लिए आप सिंपल प्रेजेंट tense यूज करते हैं। और जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense है या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव भी उसको बोलते हैं, उसका यूज ऐसी घटनाओं के लिए हम प्रयोग में लाते हैं जब कोई घटना शॉर्ट टर्म के लिए हो, यानी वो शायद अब से थोड़ी देर पहले शुरू हुई थी, थोड़ी देर और ज्यादा देर ये तो हो सकता है, पर कुछ समय पहले शुरू हुई थी और उसके शायद कुछ समय बाद वो बंद भी हो जाएगी। वो टेम्परेरी नेचर की होती है। जैसे बाहर अगर हम देखें खिड़की से और बच्चे खेल रहे हों तो हम कहेंगे कि बच्चे खेल रहे हैं, कि इसका मतलब ये है कि वो कुछ देर पहले खेलना शुरू किया है उन्होंने और शायद कुछ देर बाद बंद भी करेंगे। वो ऐसे हमेशा चलने वाली घटना नहीं है। तो हाँ, अगर हम ये कहें कि इस पार्क में बच्चे खेलते हैं, इसका मतलब ये कि ये रेगुलर पैटर्न है, वो खेलते रहते हैं इसमें, तब उसमें वो होगा। और जो शॉर्ट टर्म के लिए घटना होती है उसमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस होता है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज आप ये भी उसके लिए भी करते हैं जब आपकी कोई नियर फ्यूचर की प्लानिंग हो, नियर फ्यूचर की प्लानिंग आपकी प्लानिंग हो, तब आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस यूज भी करते हैं। जैसे I am going to Delhi tomorrow, ये आपकी प्लानिंग है इसलिए। और अगर आप प्लानिंग ना हो, वैसे कहें आप किसी को कि मैं कल दिल्ली जा रहा हूं, मैं कल दिल्ली जाऊंगा, ऐसे, तब आप कहेंगे I shall go to Delhi tomorrow. और आपकी प्लानिंग का हिस्सा हो तब आप ऐसे बोलते हैं I am going to Delhi tomorrow. ये फर्क है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense आप यहां भी यूज करते हैं। एक और जगह जहां पर टेम्परेरी नेचर का काम होता है, लेकिन आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस को यूज ना करके प्रेजेंट सिंपल को यूज करते हैं, वो ऐसे एक्शंस को दिखाने के लिए होता है जो एक्शन आपकी ज्ञानेंद्रियों से होते हैं लेकिन वो आपके कंट्रोल के बिना होते हैं। जैसे यानी आप एक तो आप देखते हैं, एक आपको दिखता है, एक तो आप सुनते हैं, दूसरा आपको सुनता है। यानी जो काम स्वतः हो जाए और आपकी ज्ञानेंद्रियां दोबारा हो जाए, उसको आप प्रेजेंट सिंपल में यूज, यूज करते हैं उनके लिए, उसके लिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense यूज नहीं होता, ये आपने ध्यान रखना है। अब आप देखिए एक्सरसाइज, पहले आप इसको करके देख लें। नो क्वेश्चन आपको स्पष्ट दिख रहे हैं, इसमें या तो आपने प्रेजेंट सिंपल tense यूज करना है या आपने प्रेजेंट कंटिन्यूअस यूज करना है। दसवां भी आएगा, उसको भी कीजिएगा। पहले आप ये नो करके देख लीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं। आइए, आई हर एवरी डे। देखिए ये जो एवरी डे है, इससे दिख रहा है कि ये एक्शन रेगुलर पैटर्न पे होने वाला है। आगे इससे भी दिख रहा है, जो दूसरा क्लॉज है उसमें तो है ही सेज, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट tense है, प्रेजेंट सिंपल tense है, इसलिए यहां भी प्रेजेंट सिंपल ही आएगा, एवरी डे होने वाला काम है, तो आई सी हर। अगला, what is the name of that picture, उस पिक्चर का क्या नाम है, which you on the wall. अच्छा, अब इसमें look at the wall, no, तुम ये जो लुक है, लुक और सी में ये फर्क होता है। जो सी होता है वो आपके कंट्रोल के बिना होता है, आपको दिखता है जब आप बोलते हैं सी, और लुक होता है जब आप देखते हैं, तो ये कभी भी कंटिन्यूअस में नहीं आएगा। तो which you are looking at, you है तो इज तो आएगा ही नहीं, ये तो खत्म हो गया, आर आएगा। Which you are looking at on the wall, जिसको आप दीवार, दीवार पे वो तस्वीर, उस तस्वीर का क्या नाम है जिसको आप देख रहे हो, ये आपकी करेक्ट चॉइस है। अगला, to see that film that is on at the cinema next week, do you go, is you going, is you going का तो सेंस ही नहीं है। आर यू गोइंग यानी आपकी कोई प्लानिंग है, are you going to see, क्या आप उस फिल्म को देखने जा रहे हो, that film that is on the on जो चल रही है, at the cinema next week, जो सिनेमा पर अगले सप्ताह चल रही है, क्या तुम उसको देखने की प्लानिंग करते हो, रखो, कर रखी है आपने प्लानिंग, तो ये आएगा। अगला, every single thing which that man says, वो जो आदमी हर चीज जो कहता है उस पे, easy you तो पता नहीं क्यों चॉइस में दे रखा है, ये होगा ही नहीं। आर यू बिलीविंग, ये जो बिलीव वर्ब है ये ऐसी है जो कंटिन्यूअस में आमतौर पे यूज नहीं होती है, इसीलिए इसमें आपने कंटिन्यूअस यूज नहीं करना है। तो डू यू बिलीव, ये आपकी चॉइस ठीक है। समटाइम्स, कभी-कभी, हाँ ये देखिए, ये जो कुछ वर्ड्स होते हैं ना, always, never, often, sometimes, occasionally, regularly, normally, इनके साथ आपका सिंपल प्रेजेंट ही आएगा। समटाइम्स I don't understand, am not understanding नहीं आएगा क्योंकि प्रेजेंट आपने इंडेफिनिट लगाना है। अंडरस्टैंड नॉट, ये स्ट्रक्चर ठीक नहीं है। डू नॉट अंडरस्टैंड आएगा क्योंकि जब सिंपल प्रेजेंट का नहीं, हाँ, ये सिंपल प्रेजेंट का आप जब नेगेटिव बनाते हो तो डू हेल्पिंग वर्ब भी यूज करते हो नोट के साथ, इसलिए यही चॉइस आपकी ठीक है। अगला, लेटर टू नाइट, आज रात को बाद में, I my uncle who is in hospital, मैं अपने अंकल को विजिट कर रहा हूं। अब ये देखिए प्लान है, ये आपकी प्लान का हिस्सा है, तो I am visiting, क्योंकि आगे की बात है, आगे की बात या तो फ्यूचर इंडेफिनिट में होगी, फ्यूचर में होगी या तो, या फिर प्रेजेंट कंटिन्यूअस में होगी आपकी शॉर्ट टर्म प्लानिंग को बताने के लिए, तो एम विजिटिंग। अगले, why late every time we arrange to meet, हम जब भी मिलने के प्रोग्राम बनाते हैं वो हमेशा लेट क्यों होता है? वाई इज ही लेट, वो हमेशा लेट क्यों, ये प्लानिंग तो नहीं होगी उसकी, कोई मतलब नहीं है उसका, तो इसीलिए वाई इज ही लेट। अच्छा, अब ये ही इज क्यों नहीं है, इज ही क्यों है? क्योंकि ये जो इससे सेंटेंस शुरू होते हैं, वाई से जितने भी सेंटेंस शुरू होंगे उसमें मेन वर्ब से पहले आएगी हेल्पिंग वर्ब, अगर वो डायरेक्ट क्वेश्चन है तो, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसलिए इज पहले आएगा सब्जेक्ट से पहले। वाई इज ही लेट। अगला, by air because the cost of flying is very high, जो, जो, जो फ्लाइंग का कॉस्ट है, यानी जो एरोप्लेन से यात्रा करने का जो कॉस्ट है वो बहुत हाई है, इसीलिए इसलिए क्या होगा, आप ज्यादा ट्रेवल नहीं करेंगे। ऑफन देखिए, इसमें ऑफन, तीनों में ऑफन की चॉइस है, और ऑफन के साथ मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था कि सिंपल प्रेजेंट tense ही यूज होता है, तो ये दोनों आपकी चॉइस कट गई, तो यही बची है बस, ये आपकी चॉइस सही है। अगला, next time you to my house you must bring that book, जब तुम अगली बार मेरे घर आओ तो वो किताब आप जरूर लाना। तो ये प्लानिंग नहीं है, प्लानिंग होती तो वो बताता कि कब आ रहा हूं, कह रहा जब भी आओ तो तुम मेरे लिए ये लाना, next time when you come, ये चॉइस ठीक है। अगले, I To remember your name but I am afraid I can't remember it. मैं तुम्हारे नाम को याद करने की कोशिश कर रहा हूँ पर मुझे लगता है मैं इसको याद नहीं कर सकता। अब याद कर रहा हूँ, रिमेंबर करने की कोशिश कर रहा हूँ, I am trying, I am trying इसके लिए सही है, याद करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये इस तरह से हमने किया। उम्मीद है आपको कुछ उपयोगी लगा होगा, बताइएगा। अगर आपके उपयोगी होगा तो इस सीरीज को हम कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो बंद कर देंगे। ओके, थैंक यू, नमस्कार।